तो नाज़रीन, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो king Edward medical university ने बी डी एस की थर्ड merit list लगा दी है और फर्स्ट और सेकंड merit list मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दी थी, वहाँ पे आप जाके विज़िट कर सकते हैं। और काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट थे पूछ रहे थे कि मैडम हमारा ये डी पी डी में मेरिट बनेगा कि नहीं, क्योंकि हमारी एग्रीगेट एटी नाइन परसेंट है। तो इसी हवाले से आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि जिनकी एटी फाइव से एटी सिक्स या एटी सेवन एग्रीगेट है, ऐसे स्टूडेंट डी पी डी के में सेलेक्ट होंगे इस बार king Edward medical university में। तो सबसे पहले जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि हमने वेबसाइट ओपन की हुई है king Edward medical university की, और इसमें सबसे पहले जो हम देख रहे हैं third merit list of physiotherapy D P D। तो ये इसकी डी पी डी जैसे कि आप देख रहे हैं फरवरी में लगी है, seven February twenty twenty three को अभी हाल ही में लगी है। तो इसको आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि इसमें फर्स्ट एग्रीगेट क्या रहा और कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि इसमें सेलेक्ट हुए हैं और कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि सेलेक्ट नहीं हुए और इनका एग्रीगेट क्या था और थर्ड merit list में कितने स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं, ये सब कुछ आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो काइंडली मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि स्टूडेंट की हेल्प हो सके, उनको इन्फॉर्मेशन मिल सके कि डी पी डी की थर्ड merit list लग चुकी है। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि third merit list of doctor of physiotherapy, जिसे हम डी पी डी कहते हैं, इसका सेक्शन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक, यानी कि दो हज़ार तेईस से लेकर दो हज़ार सताईस तक इसका सेक्शन रहेगा और इसमें स्टूडेंट डी पी डी का अपना कोर्स कंप्लीट करेंगे। तो इसमें सबसे पहले इस बार थर्ड merit list में डी पी डी की third merit list King Edward Medical University में जो फर्स्ट स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं उसका एग्रीगेट रहा है इस बार नाइन्टी पॉइंट फिफ्टी नाइन, यानी कि लास्ट सेकंड merit list में मैंने अपने चैनल पे डिस्कस किया था उसका स्टूडेंट का एग्रीगेट था नाइन्टी पॉइंट थर्टी नाइन। तो इसी लिहाज से नेक्स्ट जो स्टूडेंट था उसी का एग्रीगेट नाइन्टी से स्टार्ट होगा। तो इसी लिहाज से ये बिल्कुल सेम वही बात हुई है जो मैंने बताई थी कि नाइन्टी से ये एग्रीगेट ख़त्म हुआ है और नाइन्टी से स्टार्ट होगा, यानी नब्बे से ख़त्म हुआ तो नब्बे से ही नेक्स्ट लिस्ट में स्टार्ट होगा। सेम ऐसे ही हुआ है, ninety point fifty nine aggregate है फर्स्ट स्टूडेंट का और सेकंड स्टूडेंट का एग्रीगेट है नाइन्टी पॉइंट फिफ्टी एट और थर्ड स्टूडेंट का नाइन्टी पॉइंट फिफ्टी फाइव और ninety point fifty four, ninety point fifty four और ये नाइन्टी की point fifty two, ninety point forty five और ninety point forty three, ninety point forty two, नब्बे इशारिया बयालीस, नब्बे इशारिया अठतीस, नब्बे इशारिया सैंतीस, नब्बे इशारिया पैंतीस और नब्बे इशारिया सेकंड लास्ट का है नब्बे इशारिया तैंतीस, यानी कि नाइन्टी पॉइंट थर्टी थ्री और लास्ट वन का है नाइन्टी पॉइंट थर्टी टू, यानी कि नब्बे इशारिया बत्तीस। तो ये है वो स्टूडेंट जो कि सिलेक्ट हुए और इसमें टोटल कितने स्टूडेंट सेलेक्ट हुए, इसमें टोटल अठारह स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। और इसमें नोटिफिकेशन है कि लास्ट जो डेट है वो अपने आपके फ़ी चलान की, यानी कि फ़ी फॉर्म डिपॉजिट करने की, वो है तेरह फरवरी दो हज़ार तेईस को और इसी डेट तक आप अपनी फ़ी वगैरह डिपॉजिट करवाएं, अदरवाइज़ आपका एडमिशन कैंसिल हो सकता है। तो ये था वो एग्रीगेट जिसमें मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि नाइन्टी तक ही इस बार रहेगा मेरिट और थर्ड जो फोर्थ merit list में उसमें होप्स हो के एटी सेवन और एटी नाइन वाले merit list वाले स्टूडेंट आ जाएंगे, क्योंकि इस ये merit list तकरीबन एट merit list लगती है और हर साल आठ तक ये मेरिट बनता है, यानी कि आठ merit list लगती है। और इन merit list में क्या होता है कि तकरीबन आलमोस्ट जिन जिन स्टूडेंट का एग्रीगेट एटी फाइव से एटी सिक्स होता है वो स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाते हैं और इंशाल्लाह आप भी ज़रूर सेलेक्ट होंगे। तो इसमें जो टोटल हमने देखा, इसमें जो स्टूडेंट का एग्रीगेट रहा है वो नाइन्टी पॉइंट थर्टी टू यानी कि नब्बे इशारिया बत्तीस रहा है और इसमें टोटल अठारह स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। Third merit list of D P T physiotherapy में टोटल अठारह स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। और ये है आज की हमारी डिस्कशन के डी पी टी के थर्ड merit list में क्या एग्रीगेट रहा और इसमें कितने स्टूडेंट सेलेक्ट हुए। मैं फिर से बता रही हूँ कि जब फोर्थ merit list लगेगी तो उसमें नाइन्टी पॉइंट थर्टी एट से ही मेरिट स्टार्ट होगा और इसी तरह नेक्स्ट एटी नाइन तक और एटी सेवन एटी फाइव तक रहेगा। लेकिन आपने परेशान नहीं होना और अल्लाह से उम्मीद लगाए रखें, क्योंकि इस बार ये एट मेरिट तक जाएगा, यानी कि थर्ड मेरिट लगी है, अभी ये एट तक जाना है, तो एट तक इंशाल्लाह आपका नेम ज़रूर आएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और ये इंफॉर्मेशन स्टूडेंट के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनकी हेल्प हो सके। अल्लाह हाफिज़।